ईद पर हम हमेशा Mutton बनाते हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ईद स्पेशल मटन करी। इस मटन करी को बनाने में हमें बहुत कम टाइम लगता है और इसे बनाने के लिए आपको अलग से कुछ भी नहीं खरीदना है, वही घर के मसालों से इसे हम तैयार करेंगे और टेस्ट इसका एकदम लाजवाब आता है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, तभी आपको मेरी videos की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे तो यहाँ पे हम प्याज ले लेंगे, लहसुन ले लेंगे और अदरक ले लेंगे। रफली ही चॉप किया है इसे मैंने, आप एकदम रफली चॉप कर लें क्योंकि हमें इसे पीसना है। मैंने यहाँ पे चार medium साइज़ की प्याज ली है, आठ से दस यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ली हैं और एक inch मैंने यहाँ पे लिया है अदरक का टुकड़ा। इन सब तीनों चीज़ों को डाल देते हैं। तो इसे ब्लेंडिंग जार में डाल दें और ज़रा सा पानी डाल देंगे इसमें ताकि इसे हम अच्छे से पीस लें। इसका ढक्कन हम बंद करके इसे अच्छे से पीस लेते हैं। और यहाँ पे प्याज, लहसुन और अदरक का जो पेस्ट है बनके तैयार हो गया है। तो यहाँ पे हमारा पेस्ट रेडी है। अब हम टमाटर का पेस्ट भी बना लेंगे। तो प्याज का पेस्ट बन गया है, टमाटर का पेस्ट बना लेते हैं। उसके लिए दो बड़े साइज़ के टमाटर लेंगे और चार से पाँच यहाँ पे हरी मिर्च लेंगे। इन दोनों को अलग से पीसेंगे। तो प्याज वाला अलग पीसें और टमाटर वाला इसे अलग पीसते हैं। टमाटर और हरी मिर्च को दोनों को साथ में डाल के इसे पीस लेते हैं बिना पानी डाले। तो यहाँ पे टमाटर का पेस्ट भी तैयार हो गया है, इसे भी हम रख देते हैं साइड और चलते हैं अब सब्ज़ी बनाने के लिए। गैस पर कुकर रख लें और इसे अच्छे से गर्म कर लें। फिर हम इसमें चार बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे mustard oil डाला है। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और जैसे ही तेल गर्म होगा फिर हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे। दो बड़ी इलायची ले लेंगे, दो हरी इलायची, काली मिर्च ले लेंगे, लौंग ले लेंगे, जावित्री ले लेंगे, एक Star anise और एक inch दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। इन्हें हम गर्म तेल में ही डालेंगे। आप पे जितने भी खड़े मसाले हों उतने ही यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे खड़े मसाले डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्लाइसेस में कटी हुई दो medium साइज़ की प्याज। तो मैंने medium साइज़ की प्याज को बारीक काट लिया है। तो इस तरह से स्लाइसेस में ही काटें प्याज को और बारीक काटें। प्याज यहाँ पे बहुत ही अच्छा भी काम करेगी, टेस्ट का भी और साथ ही कलर का भी। Mutton का जो कलर आएगा ना वो इसी प्याज से आएगा। तो ध्यान रखें प्याज को हमें एकदम थिनली काटना है इस तरह से स्लाइसेस में। इस Mutton की रेसिपी में प्याज थोड़ी ज़्यादा यूज़ होती है, हमने पेस्ट में भी डाली है प्याज को और इस तरह से स्लाइसेस में भी काट के डाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज फ्राई होना शुरू हो गई है। अभी ये हल्की ही ब्राउन है, इसे हम थोड़ा सा डार्क करेंगे। इस स्टेज पे प्याज को ध्यान से भूनें क्योंकि प्याज जब डार्क होना शुरू होती है तो वो एकदम जलने लगती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज एकदम डार्क ब्राउन फ्राई हो चुकी है, इतना ही हमें इसे फ्राई करना है। तो बस गैस को आप यहाँ पे कम कर सकते हैं ताकि ये ओवर फ्राई ना हो।
और जैसे ही प्याज यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो गई है, फिर हम इसमें डाल देंगे डेढ़ बड़ा चम्मच Kasuri methi. फेनुग्रीफ लीव्स डाल देंगे इसमें। Kasuri methi इसी स्टेज पे ही डालेंगे ताकि इसका जो कड़वापन है वो निकल जाए और हल्की सी ये फ्राई हो जाए। तेल में जब ये अच्छी खुशबू देगी तो फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा रेसिपी का। तो हमने इसमें Kasuri methi डाल दी, उसको हल्का सा फ्राई कर लिया है कुछ ही सेकंड के लिए। फिर हम इसमें पेस्ट डालेंगे, तो पेस्ट बाद में ही डालें Kasuri methi के बाद। तो हमने जो ये पेस्ट बनाया था प्याज का, लहसुन का, अदरक का, वो डाल देंगे सारा ही। और पेस्ट डालने के बाद भी इसे अच्छे से हम भून लेंगे। हमें इसे अच्छे से भूनना है, टमाटर का पेस्ट अभी नहीं डालेंगे, पहले प्याज के पेस्ट को ही अच्छे से भून लेते हैं। अगर आप हाई फ्लेम पे भूनेंगे लगातार चलाते हुए तो पेस्ट जल्दी भुन जाएगा। तो मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक ताकि मसाला जल्दी भुने। नमक डालने से मसाला बहुत जल्दी भुन जाता है, तो आप भी इसमें नमक ऐड कर लें थोड़ा सा और इसे फटाफट से भून लें इस तरह से चलाते हुए। तो चार से पाँच ही मिनट लगेंगे इसे भूनने में हाई फ्लेम पर। आप देख सकते हैं मसाला एकदम भुन गया है और हमने इसमें कोई कलर नहीं डाला है। और आप इसका कलर देखिए प्याज की वजह से ये जो कलर आया है मसाला में वो प्याज की वजह से आया है। तो मसाला एकदम भुन के तैयार हो गया है, ऑयल इसने रिलीज़ कर दिया है। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे। तो ध्यान रखिए हमें हर एक पेस्ट को अच्छे से ही भूनना है, तभी सब्ज़ी का कलर और टेस्ट अच्छा आएगा। फिर हम इसमें डाल देते हैं टमाटर का पेस्ट। तो हमने टमाटर और हरी मिर्च का जो पेस्ट बनाया था वो डाल दें इसमें और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो पहले मैं इसे चला लेती हूँ। तो इसे पहले हल्का सा हम चला लेते हैं, फिर हम इसमें मसाले भी डाल देंगे ताकि मसाले भी साथ के साथ ही भुन जाएं इसमें। हमने अभी तक इसमें मसाले ऐड नहीं किए हैं। तो टमाटर का पेस्ट डालने के बाद हल्का सा इसे चला लें, फिर इसमें मसाले डाल देंगे। तो बहुत ज़रा सी इसमें हल्दी डालेंगे क्योंकि इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, नहीं तो येलो हो जाएगा। फिर इसमें डाल देंगे डेढ़ बड़ा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर, या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। साथ ही इसमें डाल देंगे यहाँ पे जीरा पाउडर एक छोटा चम्मच और Garam masala डाल देंगे इसमें एक छोटा चम्मच। स्पाइसी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसे, लेकिन इतने मसाले डालने पर आपकी जो रेसिपी है वो थोड़ी स्पाइसी बनेगी। साथ ही इसमें Meat masala डाल देंगे डेढ़ बड़ा चम्मच। आपके पास कोई भी Meat masala हो वो यूज़ कर सकते हैं, डेढ़ बड़ा चम्मच। इन सबको डालने के बाद इसे हम फ्राई कर लेते हैं अच्छे से। तो चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लें। और आप देख सकते हैं मैंने इसमें कोई पानी वगैरह ऐड नहीं किया है, मैं इसे ऐसे ही फ्राई कर रही हूँ। अगर आपका मसाला चिपक रहा हो कुकर में तो आप थोड़ा सा पानी डालकर इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही फ्राई कर रही हूँ। इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे ऑयल रिलीज़ हो चुका है, यानी मसाला हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें Mutton डाल देंगे। मैंने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम Mutton लिया है, तो इसमें Mutton डाल देते हैं। Mutton को पहले से अच्छे से वॉश करके ही यूज़ करें। सारा इसमें Mutton डाल देते हैं और Mutton डालने के बाद इसमें धनिया डाल देंगे दो बड़े चम्मच। तो इस टाइम पे इसमें धनिया डाल दें।
तो मसाला तो हमारा प्रॉपर भुना हुआ है, लेकिन अब हम Mutton को भी भून लेंगे इसमें ताकि इसका और भी अच्छा फ्लेवर आए। तो पहले इसे मैंने चला लिया है और जब मुझे ज़रूरत लग रही है पानी की तो ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देते हैं ताकि इसे हम अच्छे से भून पाएँ। तो ज़रा सा इसमें पानी डाल दें वन फोर्थ कप के करीब। तो इसे हम अच्छे से और भून लेते हैं ताकि Mutton में अच्छे से जो मसाला है वो एब्जॉर्ब हो जाए। तो इसे लगातार चलाते हुए भून लें सात से आठ मिनट के लिए। तो पानी सारा एब्जॉर्ब हो गया है, हमारा Mutton अच्छे से भुन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें पानी डाल देते हैं और सीटी लगाएंगे। इसके अलावा हमें इसमें कुछ भी नहीं करना है, बस इसमें पानी डाल दें। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ढाई गिलास पानी। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ध्यान रहे हमने मसाला को भूनते वक्त भी नमक डाला था, तो उसी के अकॉर्डिंग नमक डालें। थोड़ा सा इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे। मैं धनिया पत्ता इसी टाइम पे डाल रही हूँ, आप चाहें तो जब गैस को ऑफ़ करेंगे उसके बाद डालें। तो धनिया पत्ता और नमक डालने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे, तो इसका लीड लगा दें और गैस को हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर आठ से दस सीटी आने देंगे। इसमें Mutton थोड़ा टाइम लेता है तो इसमें आठ से दस सीटी लगाएंगे। टोटल यहाँ पे दस सीटी लग चुकी है, तो हम चेक कर लेते हैं। अगर Mutton सॉफ्ट हो गया है तो आपका Mutton जो है तैयार हो गया है। अगर नहीं हुआ है तो आप इसमें और सीटी लगाएं। पानी की ज़रूरत पड़े तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन गर्म करके ही डालें। और यहाँ पे हमारा Mutton हो गया है रेडी, आप देख सकते हैं कितना टेस्टी बना है। और आपको तेल ऊपर इस तरह से तैरा हुआ दिख रहा होगा, इसका मतलब ये नहीं है कि हमने ऑयल ज़्यादा डाला है, इसका मतलब ये है कि हमारा जो मसाला है वो बहुत ही अच्छे से भुना है, तो हमारी रेसिपी और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और खाने के बाद आप इसे हमेशा ट्राई करेंगे इस तरह से ही। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और channel सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।